आप सभी को सबसे पहले नमस्कार और नमः शिवाय। आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि ये वीडियो मैं इसलिए लॉन्च कर रहा हूँ क्योंकि मैंने एक न्यूज़ पढ़ा था जो भारत के पड़ोसी देश हैं, तो उन्होंने डायरेक्टली बोला कि हम इंडिया पे परमाणु बम से हमला करेंगे। मैं न्यूज़ पढ़ रहा था तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस पर एक वीडियो बना दूँ ताकि उनकी भी शंका दूर हो जाए और जो भारतीय भी हैं उनको भी काफ़ी सकारात्मक ऊर्जा मिले। एक सकारात्मक ऊर्जा, एक पॉजिटिवनेस की बहुत ज़रूरी है और JEEVANNMARGG का एक यही मेन मेन यही काम है कि सेल्फ सेल्फ इंडिपेंडेंट बनाना और पॉजिटिव वाइब्रेशंस क्रिएट करना। तो ये जो भी भारत के पड़ोसी देश जिन्होंने बोला है और जिनको डाउट है बहुत, जो बार बार बोलते हैं कि हम भारत पे परमाणु परमाणु बम का हमला कर देंगे, चाहे वो पचास ग्राम की हो, सौ ग्राम, पता नहीं पाँच सौ ग्राम, जो भी वो अपना शॉर्ट कोल्ड वॉर रखा है उन्होंने, उसको देख के मैं ये वीडियो लॉन्च कर रहा हूँ, ठीक है, कि क्या भारत का अंत कभी भी परमाणु बम से होगा? क्या भारत के अंदर कभी भी परमाणु बम गिरेगा? क्या कभी ऐसा होगा? या और भारत का अंत कैसे होगा यदि यदि हुआ तो? ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन। तो इन सारी चीज़ों के लिए मैं एक बताऊंगा आगे भी, मतलब इसी इसी वीडियो में बताऊंगा मैं। और हम इस भारत देश को, ये जो राष्ट्रभूमि है, ये जो भी पड़ोसी देश हैं जो अपनी बातें रख रहे हैं, तो हमारा भी एक फ़र्ज होता है राष्ट्रहित के नाते कि हम भी उनको एक इनडायरेक्टली आध्यात्मिक सर्जिकल स्ट्राइक के रूप में जवाब दें। ये एक राष्ट्रहित है, एक राष्ट्रधर्म है। तो वो मैं बताऊंगा कि सॉल्यूशन क्या है इसका, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं कि क्या कभी भारत पे परमाणु बम की हमला होगी? सीधा साधा जवाब है एक बड़ा से नो। कभी भी कोई भी देश कभी भी भारत के ऊपर परमाणु बम का हमला नहीं कर सकता है। आप सोच रहे होंगे आप इतना कॉन्फिडेंस से क्यों बोल रहा हूँ। देखिए, कुछ चीज़ें ज्योतिष के बियॉन्ड होती हैं, ठीक है। मैं अपने पहले के वीडियो में बोला हूँ कि ज्योतिष से आप ऊपर उठिए, ओके। ज्योतिष से ऊपर उठने के लिए आपको एक एस्ट्रल प्लेन पे आना पड़ेगा, वहाँ पे आप बहुत कुछ देख पाएंगे। सिंपल सा जवाब है कि ये जो कोरोना बीमारी है, आपको एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। कोरोना फैला एस्ट्रोलॉजी के सामने, एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से मैं उसको प्रूव कर दूंगा आपके सामने कि क्या घटना चल रहा है, कि कैसे हो रहा है। लेकिन मैं उसको एस्ट्रल प्लेन पे यदि मैं डिस्कस करूंगा और मैं कभी मौका मिले तो मैं ला दूंगा कि रियलिटी में हुआ क्या है अभी, वो ज़रूर चलाऊंगा आपके सामने में, ठीक है। तो एज्यूम कर लीजिए कि जो कोरोना बीमारी है ये वर्ल्ड वाइड इतना फैला, तो यदि पाँच हज़ार लोगों की कोरोना हुई है तो क्या पाँच हज़ार लोगों की कुंडली ख़राब हो गई?
मेरे हिसाब से तो कुंडली ख़राब नहीं होगी यार। पाँच हज़ार लोगों की कुंडली ख़राब हो गई और सबकी किसी की जॉब चल गई, कोई मर गए, कोई चौपट हो गया, कोई बर्बाद हो गया। आप, मैं गारंटी दे रहा हूँ उन पाँच हज़ार लोगों में किसी एक या दो की तो कुंडली अच्छी होगी, उनको तो बचना चाहिए। लेकिन देखिए मेजोरिटी से मेजोरिटी लोग फंस गए, चौपट हो गए, चाहे उनकी कुंडली अच्छी हो, चाहे उन्होंने जेम स्टोन पहना हुआ हो, बहुत एक एक लाख रुपए का पत्थर पहना हो या कुछ भी पहना हो, सब फ्लॉप हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि एक टाइम पे प्रकृति काम करता है, मतलब समय मजबूत है, समय जब बलवान होता है तो सब कुछ फीका पड़ जाता है। तो कहीं ना कहीं इस टाइम पे पब्लिक के हाथ से समय फिसल गया, और समय फिसलना है मतलब प्रकृति के हाथ में अभी रिमोट कंट्रोल है। अभी ये ग्रह के चक्कर में रहेंगे तो वो रिमोट कंट्रोल नहीं है, अब डायरेक्टली प्रकृति, क्योंकि ग्रह इसलिए नहीं क्योंकि मैंने बताया कि सबकी कुंडली ख़राब नहीं होगी, तो अभी कहीं ना कहीं रिमोट कंट्रोल उस समय के हाथ में है, वो डिसाइड कर रहा है। इसलिए मैंने बोला था आपको उस महाकाल की पूजा करने के लिए। महाकाल क्यों? क्योंकि समय जो होता है, जो घड़ी होती है, घड़ी की सुई, वो किसी जाति धर्म को देख के नहीं बनाई जाती है, ना जाति धर्म के साथ चलती है। वो अपना छः बजेगा, तीन बजेगा, पाँच बजेगा, उसी के हिसाब से सुबह होगा, शाम होगा, बरसात आएगा, ठंडा आएगा, गर्मी आएगा, सब होगा। तो कहीं ना कहीं अभी का समय जो है वो ये शो कर रहा है कि प्रकृति अपने हाथ में रिमोट कंट्रोल ली हुई है, ठीक है। और जो प्रकृति को मैं यहाँ पे लेकर आ रहा हूँ, इसलिए लेकर आया क्योंकि ये जो एटम बॉम्ब का बात हुआ है, ये मैं मानता हूँ कि फिज़िकल लेवल में डिफेंस है, एंटी डिफेंस मिसाइल सिस्टम है, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे इक्विपमेंट्स हैं, ठीक है। इंटरकॉन्टिनेंटल इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल को बचा सकता हूँ एयर डिफेंस सिस्टम के हिसाब से, वो सब कुछ ठीक है। लेकिन इंडिया में एक प्लेस है, ठीक है, ये बहुत स्पिरिचुअल लेवल की, बहुत हाई लेवल की बात होती है। एक इंडिया में एक उसका बहुत सारा नाम दिया गया है जिसको बोलते हैं ज्ञानगंज, शंग्रीला या सिद्धाश्रम, ठीक है, जो कैलाश मानसरोवर के पास है। वहाँ पे इंडिया के बहुत हाईली स्पिरिचुअल सेंट्स, बहुत हाईली स्पिरिचुअल सेंट्स जैसे कि महाअवतार बाबा जी, वामा खेपा, ये मैं छोटा सा नाम आपको कुछ नाम बता रहा हूँ, बहुत हाई हाई सेंट्स जो हैं, ठीक है, परमहंस स्वामी सच्चिदानंद महाराज, ओके, तो बहुत सारे लोग जो है वहाँ बैठे हुए हैं, ओके। आप देख नहीं पा रहे, हम नहीं देख पा रहे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो काम नहीं कर रहे हैं। आपको एक बहुत ही जेन्युइन एग्जाम्पल देता हूँ। आप सांस तो ले रहे हैं, लेकिन आपको हवा दिखता है क्या? हवा दिखता नहीं तो उसका मतलब ये नहीं कि हवा नहीं होता है और आप, आप सांस नहीं ले पा रहे हैं। हवा अपना काम कर रहा है, बस वो अपना आइडेंटिटी बता नहीं रहा है, क्योंकि उसको पब्लिक के सामने अपना आइडेंटिटी बताने की ज़रूरत नहीं है, वो चुपचाप काम कर रहा है। बिजली जो होती है, मैं स्विच ऑन करता हूँ, बल्ब जल जाती है। अब मैं, मुझे बिजली दिख नहीं रही है, तो इसका मतलब ये नहीं कि बिजली नहीं होती है और हवा नहीं हो रहा और मैं ज़िंदा हूँ, ऐसा ये झूठ है। ये झूठ है कि आप सोचते हैं कि कुछ नहीं हो रहा, कुछ दिख नहीं रहा तो कुछ नहीं हो रहा। आप महाकाल साधना कर रहे हैं, जो जो महाकाल साधना कर रहे हैं, आप सोच रहे हैं क्या हो रहा है, कुछ पता नहीं चल रहा है। हो सब कुछ रहा है, बस पता नहीं चल रहा है। जिस प्रकार आप सांस ले रहे हैं लेकिन हवा नहीं दिख रहा, लेकिन हवा है।
तो वो जो प्लेस है, एक बहुत हाईली स्पिरिचुअल प्लेस इंडिया में जो बैठे हुए हैं वो लोग, ठीक है, जो बियॉन्ड एस्ट्रोलॉजी हैं, वो इंडिया को एक बहुत हाईली प्रूफ्ड स्पिरिचुअल मोड से कवर करके रखे हुए हैं, जो किसी भी ये परमाणु हमला से बचाने में पूर्णता से सक्षम है। तो ये चीज़ तो आप बेफिक्र हो जाइए कि इंडिया में कभी भी परमाणु बम गिरने वाला नहीं है। हंड्रेड टेन परसेंट कि कभी भी इंडिया में परमाणु बम से हमला नहीं होगा, ये निश्चित है। इंडिया में जो आगे कभी भी जो एक समय आएगा, वो जो एक समय विनाशक समय होगा, वो ज़्यादा विनाशक समय पानी से होगा। अब वो एक सम, वो एक विषय अलग है, वो चर्चा अलग है, वो कहीं बाद में बताऊंगा कि जो मेजोरिटी ऑफ द टाइम होगी वो पानी से ही ज़्यादा इंडिया को प्रॉब्लम होने वाला है। मैक्स मेजोरिटी जो होगी नेचुरल कैलेमिटीज़, इंडिया का जो समापन होगा वो पानी के द्वारा होगा। ओके, तो सबसे बड़ी चीज़ थी कि आप ये ना सोचें। और जो ये इंडिया के नेबर्स हैं जो धमकाते रहते हैं, खाली ये बोलते रहते हैं, ये जो कि अच्छी बात नहीं है किसी चीज़ को फालतू का एक मुद्दा बना देना। और इस टाइम पे कि जो खुद तो परेशान है और दूसरे को परेशानी का काम करते हैं, जो नेगेटिव आदमी खुद ही हैं और पूरे वर्ल्ड, पूरे विश्व में नेगेटिव फैलाने का काम करते हैं, तो उसी का एक रिवर्स गियर है, इसको बाउंस बैक मैं बोल रहा हूँ कि आप लोग इतना पॉजिटिव रहिए कि पॉजिटिव वाइब्रेशन रखिए हमेशा, बस कोई कुछ भी बोले पॉजिटिव वाइब्रेशन रखिए और बेफिक्र रहिए, अपने पे ध्यान दीजिए। और इंडिया पे कभी भी परमाणु हमला हो ही नहीं सकता, परमाणु बम इंडिया में गिर ही नहीं सकता। इतनी पावरफुल कंट्री है इंडिया, बस दिखता नहीं है, पता नहीं चल रहा, बट है ये बहुत। क्योंकि इंडिया एक, भारत जो है कुंडली के हिसाब से एक शनि प्रधान देश है, शनि प्रधान। और शनि इतनी पावरफुल, जो शनि जिस पे मेहरबान हो गया, एक बात है कि शनि इंग्लिश में एक वर्ड लिखते हैं, शनि डिनाई करता, सॉरी शनि डिले करेगा बट डिनाई कभी नहीं करेगा। डिले होगा, यदि शनि अच्छा होगा तो डिले होगा, लेकिन डिनाई कभी नहीं करेगा, वो रिजल्ट बहुत अच्छा देगा। इस प्रकार सुशांत सिंह राजपूत का मैंने वीडियो बनाया था, मैंने बोलता कि एक शनि प्रधान व्यक्ति है वो, तो डिले हो सकता है लेकिन जस्टिस श्योर मिलेगा, क्योंकि शनि उनका अच्छा। इसलिए इंडिया को जो शनि प्रधान देश है, और शनि मतलब मासेस, इंडिया विश्वगुरु इसलिए बना है क्योंकि शनि अच्छा है। और शनि जो होता है काल पुरुष कुंडली में सातवें घर में, सातवां घर जो होता है वो मासेस का होता है और तुला राशि होता है, शनि वहीं पर उच्च का होता है। तो जब शनि उच्च का होता है, मतलब जब शनि अच्छा होता है तो कहीं ना कहीं उसके पास मासेस रहेंगे। जब मासेस होंगे तभी तो वो विश्व गुरु बनेगा, तो इंडिया विश्व गुरु भी श्योर बनेगा।
ओके, बेफिक्र रहिए आप लोग सब कोई, अपने आप पे ध्यान दीजिए और महाकाल साधना करते रहिए। क्यों करते रहिए? क्योंकि मैंने बताया समय की धुरी किसी जाति धर्म को देख के नहीं आती है, वो बस अपना काम करती है। वो बताएगी नहीं, घड़ी हमेशा आगे चलता है, पीछे नहीं घूमता है। तो आगे बढ़िए, पीछे मत सोचिए और अपने आप को पूरा बूस्ट रखिए पॉजिटिव एनर्जी से, पॉजिटिव ऑरा से। ठीक है, अपना ध्यान रखिए सभी को। सभी को नमः शिवाय, नमस्कार।